नमस्कार मित्रों, शुक्रवार का दिन माँ लक्ष्मी का दिन होता है। इस दिन कुछ काम हमें ज़रूर करने चाहिए। माता लक्ष्मी की कृपा प्राप्त करने के लिए शुक्रवार को सुहागन महिलाओं को माँ लक्ष्मी की पूजा ज़रूर करनी चाहिए। व्रत करें या ना करें, लेकिन पूजा इस दिन अवश्य ही करनी चाहिए। माँ लक्ष्मी जी के सामने धूप दीप प्रज्वलित करना चाहिए। माँ लक्ष्मी जी के साथ भगवान विष्णु जी की और गणेश जी की भी इस दिन पूजा अवश्य ही करें। दूसरा काम मित्रों, इस दिन पक्षियों को दाना ज़रूर डालें। कोई भी पक्षी हो उन्हें दाना ज़रूर खिलाएं, चावल दाने, क्योंकि ऐसा करने से माँ लक्ष्मी जी खुश होती हैं और जीवन में आ रही परेशानियाँ ख़त्म होती हैं, कर्जा ख़त्म होता है, अनावश्यक खर्चों से भी बचा जा सकता है। तीसरा सबसे महत्वपूर्ण काम, शुक्रवार को चंदन का तिलक अवश्य ही लगाना चाहिए। इस दिन चंदन का तिलक लगाना बहुत ही शुभ होता है। चौथा काम मित्रों, इस दिन खीर अवश्य ही बनाएं। खीर का भोग माँ लक्ष्मी को लगाएं और परिवार सहित खीर प्रसाद रूप में जरूर खाएं। एक और काम मित्रों, इस दिन बहते जल में चांदी का टुकड़ा प्रवाहित करना या चंदन की लकड़ी प्रवाहित करना बहुत ही शुभ होता है। इस दिन घर में तुलसी का पौधा लगाना शुभ होता है। माँ तुलसी जी की संध्या के समय आरती, पूजा, दीपदान अवश्य ही करें। तुलसी का पौधा शुक्रवार को लगाना बहुत ही शुभ होता है। इस दिन मित्रों, किसी भी पंडित को आप चावल, सफ़ेद वस्तु, चावल, दूध, दही या चांदी, इनमें से कोई भी चीज़ दान करें तो बहुत शुभ होता है। इस शुक्रवार के दिन सफ़ेद वस्तुओं का दान सबसे शुभ और महत्वपूर्ण बताया गया है। इससे बहुत सारे शुभ फलों की प्राप्ति होती है, माँ लक्ष्मी की कृपा होती है। शुक्रवार के दिन सफ़ेद गाय यदि आपको मिलती है तो सफ़ेद गाय को इस दिन गूंधे हुए आटे का एक पेड़ा खिलाना बहुत ही अच्छा होता है। इस दिन किसी भी कन्या स्त्री का अपमान ना करें, ना ही इस दिन किन्नर का अपमान करना चाहिए। वैसे तो कन्याओं का और स्त्रियों का कभी भी अपमान नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये सब घर की लक्ष्मी होती हैं। तो मित्रों, शुक्रवार के दिन ये सब काम करें तो माँ लक्ष्मी जी की अपार कृपा जातक पर बनती है। तो आपको शुक्रवार के दिन ये कुछ नियम अवश्य ही बनाएं, जिससे जीवन में लक्ष्मी जी की कभी भी कमी नहीं होगी, माँ लक्ष्मी का पूरा आशीर्वाद मिलेगा। अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट भी करें, लाइक।